Hello friends, welcome back of you another video. Friends, आज इस वीडियो में सीखते हैं different types of level in building construction. ठीक है, अगर आपने देखा होगा जैसे ग्राउंड फ्लोर होता है, ग्राउंड फ्लोर में आप काम करवा रहे हैं तो आपसे कहा जाता है कि आप कौन से लेवल में है, ग्राउंड लेवल में या फिर ग्राउंड फ्लोर में। अगर आपकी ड्राइंग में लिखा रहता है एन जी एल तो उसका क्या मतलब होता है, आपके ड्राइंग में लिखा रहता है एफ एफ एल तो इसका क्या मतलब होता है।
One point five eight.
तो अगर आप कहते हैं साइट पे कि हमारा आपका जो ब्रिक मेजनरी लेवल है वो किस लेवल तक पहुंच गया है, तो आप कभी कहते हैं कि जी लिंटर लेवल पहुंच गया है, कभी कहते हैं आप सील लेवल पहुंच गया है, तो उसका क्या मतलब है। तो आज इस वीडियो में पूरा बताएंगे। अगर आपसे कोई इंटरव्यू पूछ सकता है या फिर आपसे सीनियर पूछ सकता है, तो वहाँ पे आप डेफिनेशन के साथ बताएंगे ना कि आप हिंदी उस तरह से कहेंगे ये वो होता है, ये वो होता है। हमें समझना भी है कि लेवल होता क्या है और कहाँ पे होता है, किस कंडीशन में होता है। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना। सबसे पहले देखते हैं एन जी एल। एन जी एल सबसे आपकी ड्राइंग में भी लिखा होता है, आर्किटेक्चर ड्राइंग में लिखा होता है, वो ज़रूर लिखा होता है एन जी एल होता क्या है। ठीक है, तो जब सब देखते हैं natural ground level. Natural ground level कौन सा होता है? Natural ground level is termed as level of the ground. आप ग्राउंड से ही समझ गए होंगे, जो आप ग्राउंड से ही समझ गए ना, तो ग्राउंड होता क्या है। नेचुरल ग्राउंड लेवल आपका जो नेचुरल ग्राउंड लेवल है, जिस सरफेस पे आपका जो लैंड है वो है, ठीक है। The height of natural ground level is measured with mean sea level. जो आपका ग्राउंड लेवल है, या अगर आपने देखा होगा स्टेशनों पे वहाँ पे लिखा रहता है मीन सी लेवल, आपका वो मतलब होता है कि जो ग्राउंड, जो सी, जो आपका समुंदर तल होता है उसकी गहराई से आपका जो ग्राउंड लेवल है वो कितना होता है। ठीक है, <clears throat> देखते हैं यहाँ पे ड्राइंग में देख, ड्राइंग में देखते हैं आपका, आपका कोई ये स्ट्रक्चर वर्क है। सपोज कीजिए मैंने ओनली फर्स्ट फ्लोर बना दिया है, तो उसमें आप देखेंगे क्या होता है। सबसे पहले ये जो चीज़ देख रहे हैं आप, ये वाला, ये ग्राउंड लेवल है जहाँ पे आप खड़े होते हैं, चलते फिरते रहते हो। ठीक है, वो आपका ग्राउंड लेवल है, ये आपका नेचुरल ग्राउंड लेवल है। उसके बाद आप <clears throat> उसके बाद आप क्या करते हैं, ये कॉलम प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, कॉलम में या फिर आप ब्रिक वर्क यूज़ करते हैं, और जिसकी हाइट ये यहाँ से आपका प्लिंथ लेवल, आपका प्लिंथ टॉप, ये आपका मिनिमम, मिनिमम 150 टू 450 तक मिनिमम होना चाहिए, ये 450 एम एम, ये मिनिमम हाइट इतनी रहनी चाहिए ग्राउंड लेवल से, क्योंकि डैम्पनेस बिल्डिंग के अंदर जो ग्राउंड लेवल की जो डैम्पनेस होती है, नमी होती है, वो आने से इसको रोकता है, जो प्लिंथ बीम होती है।
क्लियर, आपको ग्राउंड लेवल क्लियर हो गया, जहाँ से आपको ग्राउंड लेवल जो सब स्ट्रक्चर होता है इसके ग्राउंड लेवल से नीचे नीचे होता है। जैसे आप स्टार्ट होते हैं ग्राउंड लेवल के ऊपर वो आपका सब स्ट्रक्चर शुरू हो जाता है। तो आपका जो यहाँ पे यूज़ हो रहा है ग्राउंड लेवल से जो ऊपर बिल्डिंग यूज़ हो रही है तो आपका नेचुरल ग्राउंड लेवल कहा जाता है। आपसे कहा जाता है कि नेचुरल ग्राउंड लेवल से आपका प्लिंथ लेवल इतना रखना है, इतना टॉप रखना है, चार सौ पचास एम एम रखना है या फिर तीन सौ मिलीमीटर टॉप रखना है। उससे बोला जाता है कि नेचुरल ग्राउंड लेवल से आपका प्लिंथ लेवल कितना रखा जाता है, कितना टॉप आपका होता है। ठीक है, तो वही आपका ग्राउंड लेवल होता है। उसके बाद देखते हैं आपका बिल्डिंग ग्राउंड लेवल या फिर floor finish level. Ground level क्या होता है, फ्लोर फिनिश लेवल क्या होता है। तो ग्राउंड लेवल और floor finish level inside building is called building ground level या फिर floor finish level. This level is at the height of minimum 150 to 450 millimetre from the natural ground level. जैसे कि आप देख रहे हैं नेचुरल ग्राउंड लेवल से 150 टू 450 मिलीमीटर तक ये हाइट रहनी चाहिए। ठीक है, <clears throat> यहाँ पे आपने देखा जो मोर्टार यूज हो रहा है, मोर्टार और प्लस जो टाइल लगा रहे हैं आप, टाइल या फिर ग्रेनाइट या फिर स्टोन जो भी आप लगा रहे हैं, जो कमरे के अंदर जैसे रूम होता है, रूम के अंदर जो फ्लोर होता है वो आपका बिल्डिंग ग्राउंड लेवल बोला जाता है या फिर फर्स्ट फ्लोर लेवल। आपने देखा होगा बिल्डिंग के अंदर ये आपका मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती है तो उसमें लिखा रहता है कि ground level, first level, first floor level, second floor level. तो उसमें क्या मतलब है आपका ग्राउंड लेवल या फिर आपका ग्राउंड बिल्डिंग ग्राउंड लेवल या फिर आपका ग्राउंड फर्स्ट फ्लोर लेवल। ठीक है, ग्राउंड फ्लोर लेवल आपका ये क्या कहलाता है, ग्राउंड फ्लोर लेवल या आपका फर्स्ट फ्लोर लेवल। ठीक है, उसके बाद देखते हैं <clears throat> उसके बाद आपका थर्ड पॉइंट है प्लिंथ लेवल। प्लिंथ लेवल क्या कौन सा होता है? The plinth level at which sub structure ends and super structure starts is called plinth level. ठीक है, जो प्लिंथ लेवल कहलाता है कहाँ से, which sub structure ends, sub structure आपका खत्म होता है एंड सुपर स्ट्रक्चर स्टार्ट होता है। सब स्ट्रक्चर आपका जो कहाँ पे खत्म होता है, इस प्लिंथ लेवल के नीचे नीचे सब स्ट्रक्चर खत्म होता है, प्लिंथ लेवल का टॉप से नीचे खत्म होता है। ये आपका प्लिंथ लेवल, ये आपकी प्लिंथ बीम है। ठीक है, ये आपकी प्लिंथ बीम है, प्लिंथ बीम का ये टॉप है तो आपका क्या कहलाता है प्लिंथ लेवल। तो प्लिंथ लेवल से जो नीचे नीचे आपका जो वर्क होता है वो आपका सब स्ट्रक्चर, इससे जो ऊपर होगा आपका वो सुपर स्ट्रक्चर। ठीक है, तो ये सुपर स्ट्रक्चर हुआ। तो the plinth is provided to resist the seepage of storm water and rain water into the building. जो आपका बिल्डिंग के अंदर, जैसे आपकी बिल्डिंग है, कमरा है, इसके अंदर जो पानी जाता है जैसे फ्लोरिंग करते हैं, या फिर बाहर से जो आप बाहर से जो सीपेज होता है वो वॉल के अंदर जाता है, बीम के अंदर जाता है, उसको रेजिस्ट, उसको रोकने के लिए आपको ये आपकी प्लिंथ बीम या फिर प्लिंथ लेवल या फिर डीपीसी लेवल डाला जाता है। ठीक है, प्लिंथ बीम का मतलब होता है आपका जिसमें रेनफोर्समेंट आप प्रोवाइड करते हैं, और डीपीसी मतलब होता है कि जिसकी थिकनेस ओनली सीमेंट कंक्रीट डाली जाती है, जिसकी थिकनेस मिनिमम 40 टू 50 मिलीमीटर तक होती है। उसके बाद आप तारकोल या बिटुमिन का लेयर करते हैं या फिर पॉलीथीन यूज़ करते हैं तो आपका ये डीपीसी होती है।
ठीक है। और प्लिंथ बीम में आप जस्ट ओनली क्या करते हैं, प्लिंथ बीम आपने प्रोवाइड करी, उसके बाद आपने तारकोल यूज़ किया, उसके बाद आपने स्ट्रक्चर यूज़ करते गए। उसके बाद देखते हैं सिल लेवल और विंडो लेवल। सिल लेवल कौन सा होता है, विंडो लेवल कौन सा होता है। The level between the base portion of the window and floor above ground level is called sill level. यहाँ से आप समझ सकते हैं the level between base portion of the window, window का बॉटम, विंडो का आप ये विंडो है आपकी, ठीक है, ये आपकी विंडो है, विंडो का जो बॉटम होता है, विंडो आपने यहाँ से आपने ब्रिक वर्क यूज़ किया, ठीक है, आपने यहाँ पे ब्रिक वर्क यूज़ करते गए, आपने ब्रिक वर्क यूज़ किया, तो इसके जब विंडो के बॉटम लेवल तक पहुँच गए कि आपका ड्राइंग में लिखा हुआ है ये आपका प्लिंथ लेवल से इतना मिनिमम वन मीटर या टू मीटर की हाइट होनी चाहिए, ठीक है, तो उसके बेस पे आपको ये क्या हुआ, आपका सिल लेवल हुआ। उसके बाद देखते हैं लिंटल लेवल। लिंटल लेवल कौन सा कहलाता है, the level between the top portion of the window and top of the door and window level is called lintel level, ठीक है। यहाँ पे आप बता रहे हैं कि बिटवीन के बीच में top portion of window, window का जो टॉप होता है वो वाला portion and top of door and window, आपका डोर हो सकता है, विंडो हो सकता है, जो उसका जो टॉप होता है, जो टॉप कहलाता है डोर एंड विंडो का, ये आपने ब्रिक वर्क यूज करते गए, यहाँ पे आपने ब्रिक वर्क खत्म कर दिया, फिनिशिंग कर दिया विंडो लगाने के बाद। उसके बाद ये आपकी क्या हुआ, लिंटल लेवल, ठीक है, बिकॉज आपका ये लिंटल जो रखते हैं विंडो डोर के ऊपर रखते हैं, ये रजिस्ट करने के लिए, लोड रजिस्ट करने के लिए, इस डोर पे कोई लोड अप्लाई ना हो, इस पर जो भी लोड होगा वो ब्रिक वर्क का, आपका आरसीसी का, स्लैब का, बीम का, तो लोड ट्रांसफर कहाँ पे होता है आपका, बीम के ऊपर, ठीक है। <clears throat> तो आपका क्या कहलाता है, सिल लेवल, ये आपका विंडो लेवल है, ये आपका सिल लेवल है, ठीक है, ये आपका लिंटल लेवल, ठीक है, जो डोर एंड विंडो के ऊपर जो लेवल होता है आपका डोर विंडो लेवल के ऊपर, तो लिंटल लेवल। उसके बाद देखते हैं टेरेस। टेरेस कौन सा होता है, टेरेस जो आपका फ्लोरिंग, जो आप सबसे लास्ट स्लैब होती है, लास्ट स्लैब और सबसे ऊपर जाते हैं आप, इसको आप छत बोलते हैं, जैसे कि आपने देसी गांव में बोला जाता है या ये छत पर पहुंच गया हूँ, तो वो आपका टेरेस बोला जाता है, ठीक है। टेरेस पे आप यहाँ वाटर टैंक रखना है, यहाँ पे आपको वाटर टैंक बनाना है, कुछ भी कोई भी काम करना है आपको, तो आपको एक टेरेस बोला जाता है। और जो साइड में आप वॉल यूज़ करते हैं, आरसीसी हो सकती है आपकी, या फिर आपकी ब्रिक वर्क यूज होती है, तो आपकी क्या कहलाता है, पैरापेट वॉल, ठीक है, ये आपकी पैरापेट वॉल होती है। और उसके बाद देखते हैं कुछ इस तरह से बिल्डिंग वर्क होता है, तो उसमें बोला जाता है कि आपका ये सबसे पहले आपका ये प्लिंथ बीम है, ये आपकी प्लिंथ बीम यूज हुई, प्लिंथ बीम के ऊपर क्या हुआ आपका, यहाँ पे टाइल्स होता है, यहाँ पे टाइल्स का मार्जिन होता है, ये हुआ आपका प्लिंथ लेवल, ठीक है, ये आपका प्लिंथ लेवल हुआ। उसके बाद आपने टाइल्स लगाई, मार्जिन लगाया, तो उसका जो टॉप होगा, टॉप एंड फ्लोर लेवल होता है, तो आपका ग्राउंड लेवल या फिर ग्राउंड फ्लोर लेवल हो जाता है। उसके बाद फर्स्ट आ जाते हैं फर्स्ट फ्लोर लेवल, सेकंड पे आते हैं तो सेकंड फ्लोर लेवल, ठीक है, तो इस पे आते हैं तो टेरेस बोला जाता है, जो आपकी छत होती है सबसे ऊपर, तो आपका टेरेस बोला जाता है। और उसके बाद देखते हैं अगर आपसे बोला जाए ग्राउंड फ्लोर स्लैब, ये भी बोला जाता है कि जो ग्राउंड फ्लोर की होती है उसको बोला जाता है ग्राउंड फ्लोर स्लैब। इसके बाद बोला जाता है ये वाली जो होती है ये फर्स्ट फ्लोर स्लैब। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है जो उसका टॉप जाते हैं, उसको टॉप पे जाते हैं तो सेकंड फ्लोर लेवल, बॉटम में जाते हैं तो फर्स्ट फ्लोर स्लैब, ठीक है। तो सेकंड फ्लोर स्लैब देखो इसमें सेकंड फ्लोर स्लैब आ गया है, इसमें टेरेस आ गया है, इसमें सेकंड फ्लोर लेवल आ गया है और इधर आपका फर्स्ट फ्लोर स्लैब आ गया है, ठीक है। डिफरेंस कंफ्यूज नहीं होना है कि जो जो डिफरेंस हो गया मैंने सब क्लियर कर दिया इसमें। और अगर इस इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या कोई रिलेटेड क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपकी हेल्प जरूर करूँगा। तो thanks for watching this video, बने रहे हैं हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।